परिचाएद आप अपने आसपास विभिन तकार के जन्तू और पादब देखते हैं, वो विभिन आकरिती और साइस के होते हैं, और एक दूसरे से भिनने भी दिखते हैं, लेकिन उन में एक चीज़ समान होती है, वो सभी जीवन की सबसे छोटी एकाई कोशिका से बने होते हैं अताहा इस पार्ट में हम कोशिका और इसकी संदचना के बारे में पढ़ेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका और इसकी खोच के बारे में जानना एक कोशिक और बहु कोशिक जीव को परिभाशित करना कोशिका की सर्नचना का वर्णन करना प्लैज्मा जिल्ली, कोशिका भित्ती, केंद्रक और कोशिका द्रव्य के बारे में समझना जन्तु कोशिका और पादप कोशिका में विभेद करना कोशिका का परीचए कोशिका जीवन की मूल भूत, संदचनात्मक और प्रकारयात्मक इकाई है प्रयोग प्यास का एक छोटा टुकडा लीजिए और चिम्ती की सहायता से इसके छिलके उतारिए इस तुकडे को ततकाल पानी भरे काँच के छोटे प्याले में रखिए एक काँच की स्लाइट लीजिए, इस पर जल की एक बूंद डालिए और काँच के प्याले से एक छिलके का टुकडा उठा कर स्लाइट पर रखिए इस टुकडे पर आयोडीन विलियन की एक बूंद डालिए और उठाने वाली सुई की साहता से कवर सिलिप पर रखिए इस लाइट को पहले अल्पक्षमता और फिर उत्रिक्षमता वाले समवन्धित सूच्म दर्शी के नीचे रखिए आप देख सकते हैं कि ये सभी सनचनाएं एक दूसरे के समान हैं कोशिका की खोज क्या आप चानते हैं कि कोशिका की खोज सबसे पहले किस ने की जी हाँ कोशिका की खोज सबसे पहले रॉबर्ट हुग ने 1665 में की उन्होंने एक सामान ने आवर्थक यंत्र की साहता से कौर्क के एक पतले स्लाइस का अध्ययन किया और देखा कि कौर्क की सनचन मदू मक्की के छत्तों के समान है जिसमें कई कोश्ट युक्त अथ्वा विभाजित बक्से हैं रॉबर्ट हुग ने इन बक्सों को कोशिका कहा जीवों के प्रकार एक कोशिक जीव में संपूर्ण जीव का निर्मान एक कोशिका से संभव है इसके उधारा हैं अमीबा, क्लेमिटो मोनस, करामीशियम और डेक्टीरिया चानी जीवानों बहु कोशिक जीव में बहुत सी कोशिकाएं एक यही शरीर में समूं का निर्मान करती हैं और शरीर के विभिन अंगों के निर्मान के लिए विभिन प्राकारियों का संचालन करती हैं इनके उधारन हैं कुछ कवक, पादप और जन्तु प्रतेक सजीव कोशिका के पास कुछ मूल भूत प्राकारियों को निश्पादित करने की इक्षमता होती है, जोकी सभी सजीवों की विशेशता होती है उधारन स्वरूप हिर्दै की कोशिका का कून पहुँचाने का, पेट की कोशिका का आहार पाचन का काम इत्यादी प्रतेक कोशिका में कुछ निश्चित भाग होते हैं, जिन्हें कोशिकांग कहते हैं प्रतेक प्रकार के कोशिकांग एक निश्चित प्रकार को किरियानवित करते हैं, जैसे की कोशिका में नए पदार्थों का बनना कोशिका से अप्चिस्ट पदार्थों का निस्तारन इत्यादी कोशिकाओं की आकरिती और साइज कोशिकाओं की आकरिती विभिन्न सजीवों की आकरिती भिन्न होती है यह उनकी कोशिकाओं में भिन्नता के कारण होता है Amoeba, Pseudo-Podia के कारण अपनी आकरिती बदलता रहता है कोशिकाएं समानिता, गोल, गोलाकार या लंबी होती है कुछ कोशिकाएं लंबी होती है जिनके दोनों सिरे नुकिले होते है कोशिका का साइज सजीवों में कोशिका का साइज एक मीटर के दस लाक में भाग यानी माइक्रो मीटर या माइक्रोन अथवा कुछ सेंटी मीटर लंबा हो सकता है सबसे छोटी कोशिका 0.1 से 0.5 माइक्रो मीटर की होती है जो की जीवानों कोशिका होती है सबसे बड़ी कोशिका शुतुर मुर्ग का अंडा है जिसका साइज 170 mm गुणा 130 mm का होता है प्लैस्मा जिल्ली, कोशिका जिल्ली और इसके प्रकार कोशिका किस चीज से बनी होती है? सूक्ष्म दर्शी की सहायता से कोशिका का अध्यान करने पर लगभग प्रतेक कोशिका में हमें तीन भाग प्लैस्मा जिल्ली यानि कोशिका जिल्ली, केंडरक और कोशिका द्रवे प्राप्त होते हैं जो कोशिका के भीतर होने वाली करतेग कतिविधी और वातावरण के साथ होने वाली परसपर क्रिया के लिए उत्तरदाई होते हैं। प्लैस्मा जिल्ली यह कोशिका का सबसे बाहरी भाग होता है, जो कोशिका के पदार्थों को बाहरी वातावरण से प्रत्थक करता है। यह कुछ पदार्थों की गती को भी रोकती है, इसलिए कोशिका जिल्ली को चैनित पार गम में जिल्ली भी कहते हैं। प्लैस्मा जिल्ली और इसके प्रकारे सुच्छ जल्ल के एक कोशिक, सजीव और अधिकतर पादप कोशिकाएं परासरण के मात्यम से जल ग्रहंड करते हैं। पादपों की जड़ों द्वारा जल ग्रहंड भी परासरण का एक उधारण है। अतहा किसी कोशिका की जीवन में गैसों और जल के आदान प्रदान में विसरण महतकून होता है। कोशिका भित्ती और इसके प्रकारे कोशिका भित्ती पादों में कोशिका जिल्ली के अतरिक्त एक पहरी मोटी परद होती है जिसे कोशिका भित्ती कहते हैं। पादप कोशिका मुख्यता सेलिलोस से निर्मित होती है। सेलिलोस एक जटिल पदार्थ होता है और यह पादों को संदचनात्मक शक्ती प्रदान करता है। कोशिका भित्ती के प्रकारे कोशिका भित्ती पादपों को द्रढ़ता और शक्ति प्रदान करता है। यह पादप कोशिकाओं, कवकों और जीवाणों को बगैर फटे प्रतिकूल दबाहों बनाते हुए कोशिका द्रव्वे और इसके प्रकारे कोशिका द्रव्वे प्लैज्मा जिल्ली के भीतर पाया जाने वाला एक तरह का पदार्थ होता है। इसमें कई विशिस्ट कोशिका अंग होते हैं। प्रतेक कोशिका अंग कोशिका के लिए एक विशेश प्रकारे का निश्पादन करता है। कोशिका द्रव्वे के प्रकारे कोशिका द्रव्वे में सभी कोशिका अंग संगटित होते हैं। केंद्रक और इसके प्रकारे केंद्रक केंदरक के उपर एक दोरी परतवाली जिल्ली होती है जिसे केंदरक जिल्ली कहते हैं केंदरक जिल्ली में रंद्र होते हैं जो कोशिका द्रव्वे एवं केंदरक के बीच पदार्थों के आवगमन को नियंत्रित करते हैं केंद्रक में क्रोमोसूम अथवा गुण सूत्र होते हैं जो सिर्फ कोशिका विभाजन के समय छड़ के आकार के दिखाई देते हैं। आनुवन्शिक गुणों अथवा लक्षणों को जनक से अगली पीड़ी में इस्थानांत्रित करने वाली सूचनाएं गुण सूत्र में डियने यानी डियोक्सी राइपो नूकलिक एसिड अणों के रूप में संजुत रहती है। गुण सूत्र डियने और प्रोटीन से बने होते हैं। डियने के सक्रिय भाग को जीन कहते हैं। जब भी कोशिका विभाजित होने को होती है तो क्रोमेटीन, पदार्थ, गुण सूत्र में एकत्रित हो जाता है। कुछ सजीवों जैसे जीवाणूं में कोशिका का केंद्रक, केंद्रक जिल्ली के अभाव के कारण मुश्किल से पैचाना जाता है। इन सजीवों को प्रो केरियोर्स कहते हैं, जिन सजीवों में केंद्रक जिल्ली युक्त कोशिकाएं होती हैं, उन्हें युकेरियोर्स कहते हैं. केंद्रक के प्रकारे केंद्रक कोशिका पुनर उत्पादन वा प्रक्रिया है जिसमें एक कोशिका विभाजित होकर दो कोशिकाओं का निर्मान करती है इस प्रक्रिया में केंद्रक केंद्रिय भूमिका निभाता है यह कोशिका की गदिविधियों का नियमन भी करता है रिक्तिका ठोस अथवा द्रव्य पदार्थों के लिए भंडार कोश है। 50-90 प्रतिशत भाग होती है। बादब कोशिकाओं में रिक्तिकाएं कोशिका रस से भरी होती हैं। और कोशिका को स्फिती और दिरणता प्रदान करती हैं। जीवन के लिए आवश्यक कई पदार्थ रिक्तिका में संचित होते हैं। इनमें एमिनो एसिट, शरकरा, विभिन जैविक अमल और कुछ प्रोटीन शामिल है। अमीबा जैसे एक कोशिक सजीवों में आहार रिक्तिका आहार संचित रखती है। जिसे अमीबा ग्रहन करता है। कुछ एक कोशिक सजीवों में विशेश रिक्तिकाएं, अतरिक्ति जल और अप्षिस्ट को कोशिका से बाहर निस्तारित करने में मुख्य भूमी का निभाती है। प्लैस्टिड प्लैस्टिड केवल पादप कोशिका में पाए जाते हैं। जन्तु कोशिका में प्लैस्टिड नहीं पाए जाते। प्लैस्टिड अपनी वाहिस सनचना में माइटो कॉन्ट्रिया जैसे होते हैं। प्लैस्टिड दो प्रकार के होते हैं। क्रोमोप्लास्ट यानि रंगीन प्लेस्टिट और लूकोप्लास्ट यानि सफेद या रंगीन प्लेस्टिट। क्रोमोप्लास्ट रंगीन प्लेस्टिट होते हैं जो फूलों और फलों को विभन रंग प्रदान करते हैं। लिवकोप्लास्ट रंगहीन प्लैस्टिड होते हैं। इसमें स्टार्च, टेल और प्रोटीन कनिका संचित रहते हैं। जिन प्लैस्टिड में क्लोरोफिल होता है, उन्हें क्लोरोप्लास्ट यानि हरित लवक कहते हैं। ये पातपों के प्रकाश संचिलेशन के लिए महत्प जन्तु कोशिका और पादप कोशिका में विभेट सारांज आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में तोहराएं कोशिका की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट हुक ने 1655 में की एक या कई कोशिकाओं की उपस्थिती के आधार पर सजीवों को दो प्रकार में विभाजित करते हैं एक कोशिक सजीव और बहु कोशिक सजीव प्रते कोशिका में कुछ निश्चित भाग होते हैं जिन्हें कोशिकांग कहते हैं और ये विशेश प्राकारियों का निश्पादन करते हैं। प्लैस्मा जिल्ली कोशिका का सबसे वाहे आवरन होती है, जो कोशिका के पदार्थों को वाहे वातावरन से तथक करती है। कोशिका जिल्ली चैनित पारगम्य जिल्ली के रूप में भी कारे करती है, जो विभिन पदार्थों की कोशिका में आवा गमन का नियमन करती है रिक्तिकाएं ठोस और द्रफे पदार्थों के लिए भंडार कोश होती है जन्तु कोशिकाओं में रिक्तिकाओं का आकार छोटा होता है जबकि पादप कोशिकाओं में रिक्तिकाओं का आकार बहुत बड़ा होता है। प्लैस्टिट केवल पादप कोशिकाओं में प्राप्थ होते हैं। पादप कोशिकाओं में एक अन्य द्रण बाहरी आवरण होता है, जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं। यह प्लैसमा जिली के बाहर स्थित होता है। केंद्रत प्रते कोशिका के केंद्र में स्थित एक गोलाकार या अंडाकार बिंदुनुमा आकरिती होती है। इसके भीतर कई विशेश कोशिकांग उपस्तित होते हैं।